Dear students, इस वीडियो में मैं आपको class 6 exercise 6 E को complete करवाऊंगा बिल्कुल simple है हमें इनको plus करना है और second sum में subtract करना है तो इसके लिए आपका rule क्या होता है हम basically जो fraction होते हैं हमारे उनको LCM लेके solve करते हैं लेकिन आपको एक short method बताते हैं वो क्या कि अगर नीचे वाली जो denominator है हमारे वो same है तो हमें LCM लेने की जुरूरत नहीं है वही statement जो है वो LCM होती है तो यहाँ पर जो है जिससे 2 by 5, 2 by 5 तो इनका LCM जो होगा वो 5 ही होगा उपर वालों को आपने direct plus कर देना है 2 plus 2, 4 by 5 यहाँ बहुत से बच्चे गलती कर देते हैं 2 plus 2, 4, 5 plus 5, 10 यह गलत है नीचे वाला जो है उनमें से एक ही लेना है आपने क्योंकि वो LCM लिया जाता है तो answer के बनेगा 5 और उपर direct plus कर दो 2 plus 2, 4 and 4 by 5 यहाँ पर same rule apply करेंगे 11 नीचे 6 plus 4 तो यह आज़ेगा 10 by 11 next है 8 plus 8 by 13 तो यह आज़ेगा 16 by 13 इसको आप mixed fraction में भी change कर सकते हैं तो answer आएगा 1, 3 by 13 इतना रखेंगे तब भी सही है कोई दिक्र नहीं है next है 6 plus 10 तो 16 by 21 next statement में आप देखें नीचे आज़ेगा 72 और उपर आज़ेगा 19 plus 17 तो यह कितना हो ज़ेगा 9, 7, 6, 1, 1, 2 plus 3, 36 by 72 और 36 की table में 2 पे आता है 72 तो answer आज़ेगा 1 by 2 next है हमाने पास F जो part है इसका तो उसमें हम देखें 18 plus 7, 18 plus 7 divided by 25 तो यह हुझेगा 25 divided by 25 cancel करके 1 हमारा answer आज़ेगा next है g part जो है यह mixed fraction में हमें given है तो हम इसको solve कर सकते हैं पहले इसको simplify करेंगे 4 to the 8 plus 1, 9 by 4 plus 2, 4 to the 8 plus 1, 9 by 4 अब हम क्या करेंगे? इसका लेंगे LCM 4, 9 plus 9 तो यह जोगा 18 by 4 इसको हम cancel कर सकते हैं 2 to the 4, 2, 9 to the 18 9 by 2 और 9 by 2 को अगर mixed fraction में change करते हैं तो 4, 1 by 2 इसी तरह से next sum जो है हमारा next में भी same यही procedure repeat करना है आपने 3, 3, 9 plus 1 कैसे करते हैं इसको solve? वो भी सिख लेते हैं हम एक बार इसकी इसके साथ multiply 3, 3, 9 plus 1 यह जो statement उते हैं उपरवाली उसको plus करना है आपने तो 3, 3, 9 plus 1 10 by 3 प्लस 2, 3, 6 plus 1 7 by 3 तो हमारा जो LCM रहेगा वो 3 यहां आजेगा 10 plus 7 17 by 3 तो 3, 5 जो 15 होता है तो mixed fraction अगर आप बनाते हैं तो आएंगे 5, 2 by 3 ठीक है इस तरह से आपको करना है simple है next question है 5, 2, 10 plus 1 11 तो यहां आजेगा 11 by 5 प्लस 5 बनेगा 5 प्लस 2 7 by 5 तो हमारा आंसर जो बनेगा वो कितना बनेगा 5 नीचे आजाएगा उपर 11 plus 7 18 by 5 इसको आप mixed fraction में भी चेंज कर सकते हैं तो आएगा 3, 3 by 5 next statement है 1, 1 by 6 तो 6 बनेगा 6 प्लस 1 7 7 by 6 प्लस 7 by 6 तो इसको आप solve करेंगे तो आंसर कितना आएगा 6 उपर आजेगा 7, 7, 14 इसको आप cancel कर देए 6 को 2 पे 2, 3 जा 6 2, 7 जा 14 तो आंसर आजेगा 7 by 3 इसको आप चाहें तो mixed fraction में भी चेंज कर सकते हैं तो mixed fraction में चेंज करने पर जो हमारा ये जे पार्ण है ये आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा 2, 1 by 3 ठीक है नेक्स जो है इसको solve करते हैं 10 to 20 plus 3 23 by 10 प्लस 10 बंज़ा 10 प्लस 5, 15 by 10 तो इसको अगर आप प्लस करते हैं तो बनेगा 10 नीचे 3 plus 5 8, 2 plus 1, 3 38 अब आप चाहें तो इसको mix fraction में भी change कर सकते हैं 2 पे भी cancel हो रहा है 2, 5 ज़ा 10 2, 1 ज़ा 2, 2, 9 ज़ा 18 19 by 5 और mix fraction इसके बनेगे हमारी k part के 3 4 by 5 ठीक है next है इसमें एक जो है mix fraction है तो mix fraction को solve करेंगे 8 to 16 plus 5, 21 by 8 next वाले में जो number है वो whole number है तो इसके नीचे हम लगा देंगे या फिर natural number कह सकते आब 1 अब इनका LCM हमें लेना पड़ेगा क्योंकि number सेम नहीं है ध्यान एकना यहां पे तो LCM आएगा 8 जब एक तरफ 1 हो एक तरफ कोई number हो दूसरा तो वही LCM होता है क्योंकि 1 की टेबल में 8 आता है तो 8 की टेबल में 8 कितने पर आता है 1 पे तो 1 की 21 से multiply यहां 21 ही आ जाएगा 1 की टेबल में जब यहां पे 1 हो तो सीधा इसकी multiply इसके साथ कर दी जाती है तो 8 तरफ रिजा 24 तो कितना बने गई है 1 प्लस 4 फाइव 2 प्लस 2 फाइव डिवाइड बाइड बाइड 45 डिवाइड बाइड बाइड इसको आब हम mix fraction में भी change कर सकते हैं तो यह बन जाएगा 5 5 बाइड ठीक है mix fraction तो बनाना आता होगा आपको 45 इसको 8 से किया हमने 8 5 जा 40 ठीक है तो इसको answer को लेना होता है यहाँ पे remainder को उपर और इसको नीचे 5 5 बाइड next statement अब भी same है 8 तूजा 16 प्लस 3 19 बाइड प्लस 8 तूजा 16 प्लस 1 17 बाइड इनको कर देंगे प्लस नीचे 8 ही रहेगा उपर आएगा 9 और 7 16 होता है तो 36 बन गया है 8 की table 4 की table में cancel आजएगा 4 तूजा 8 4 नाइजा 36 तो यह आजएगा 4 1 बाइ 2 ठीक है next भी same इसी method से आपको करना है इसको खुट रहे करना है आपने और answer इसका जो है match कर लेना है answer last में बनेगा 5 5 by 6 ठीक है next है हमारा second sum बिल्कुल असान है subtract the following इसको subtract करना है हमें अब नीचे अगर सेम हो तो direct subtract कर देना है अपने नीचे है 7 तो कितना आएगा answer 4 minus 3 1 by 7 ठीक है ऐसे ही next जो है 20 by 21 है तो नीचे तो 21 ही रहेगा तो उपर आज़ेगा 20 minus 5 तो यह आज़ेगा 5 sorry 20 minus 5 15 by 21 अब 3 की टेबल तो हमें आती है 3 5 जा 15 3 7 जा 21 तो answer आज़ेगा 5 by 7 next है नीचे 30 रहेगा 17 minus 7 तो यह ज़ेगा 10 by 30 cancel करेंगे 0 से 0 तो answer आज़ेगा 1 by 3 next statement है 100 है नीचे तो 100 ही लेंगे उपर आएगा 81 minus 31 तो यह ज़ेगा 0 5 तो 5 बन ज़ेगा 5 5 तो ज़ेगा 10 तो answer हमारा बन ज़ेगा 1 by 2 next statement जो है वो है 60 नीचे है तो 60 लिखेंगे उपर आएगा 7 minus 1 तो 7 minus 1 कितना होता है 6 by 60 और हमें पता है 6 तेंजा कितना होता है 60 next statement है 18 by 31 15 by 31 तो नीचे 31 आजएगा उपर 18 minus 15 करेंगे तो 3 by 31 हमारा answer बन जाएगा next है mixed fraction तो solve करेंगे 5 तो 10 plus 4 14 by 5 5 बन ज़े 5 plus 1 6 by 5 तो इसको हम करेंगे sorry minus है बीच में हमने यहाँ पर plus लिखा तो mistakes को साथ के साथ correct जो कर लेता है वो हमेशा जंदगी में आगे बढ़ता है ये भी आपको याद रखना है तो minus किया हमने तो नीचे तो आएगा 5 16 में से 14 में से 6 को minus करेंगे 8 by 5 4 2 by 3 तो इसको solve करते हैं 3 forger 12 plus 2 14 by 3 minus 2 3 just 6 plus 1 7 by 3 तो ये आजेगा answer हमारा 7 by 3 क्योंकि 3 नीचे सेम रहता है 14 में से 7 को minus करेंगे 7 इसके हम अगर mixed fraction बनाते हैं तो ये बनेंगे 3 to just 6 होता है तो 2 1 by 3 next है 5 forger 20 plus 3 23 by 4 minus 3 forger 12 next है इसमें हम क्या करेंगे 5 forger 20 plus 3 23 23 by 4 minus 4 3 just 12 plus 2 14 by 4 अब इसको जो है solve करते हैं नीचे आजाएगा 4 उपर आएगा 23 minus 14 तो ये आजेगा 9 ठीक है 9 by 4 तो answer हमारा बनेगा 4 to just 8 होता है तो 2 1 by 4 ठीक है last जो है sum वो है 10 6 जा 60 plus 9 69 by 10 minus 10 10 to 20 plus 7 27 by 10 अब इसको solve कर देते हैं नीचे 10 आजाएगा तो 69 में से 27 minus 9 में से 7 गया 2 तो 42 हमारे पास आ गया इसको हम cancel कर सकते हैं 2 की टेबल पे 6 E अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में अपनी राइज जुरूर दें आपको वीडियो कैसा लगा धन्यवाद